हलो नमस्कार मैं प्रियंका स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल प्रियंका की दुनिया में मैं निकल रही हूँ अपने नेक्स देस्टिनेशन की तरफ जो कि है औरंगाबाद और ये काफी टाइम से मेरे बकेट लिस्ट में था क्योंकि मैं 12 जोतिलिंग यात्रा कम्प्लीट करने वाली हूँ और उनमें से एक जोतिलिंग औरंगाबाद पहुचने का सबसे आसान और सस्ता तरीका इंडियन रेल पे है अलग-अलग सिटी से यहाँ पे ट्रेन आती है इंडियन रेलबे के अलावा आपके पास बसेज के भी ऑप्शन है यहाँ अलग-अलग स्टेट से बसेज आती है अच्छी कनेक्टिविटी है बसो इसकी मैं पहुच चकी हूँ औरंगाबाद ऑरंगाबस स्मार्ट सिटी जो मारास्ट्रा के स्मार्ट सिटी में एक अता है और मैं यहां पे आए हूँ ट्वेल्ड जोतिरलिंग के दर्शन करने जो बार्वा जोतिरलिंग है वो यही है अरंगाबाद डिस्टिक पे आता है औरंगाबाद से 30 km के डिस्टेंस पे वैरूल एक जगह है गाउं है जहां पे वो जोतिरलिंग है तो मैं आज होई दर्शन करने के लिए जाओंगी और अरंगाबाद जो है यह औरंगजेव के नाम पे पड़ा है औरंगजेव ने अपना अरंगाबाद से पहुचने से पहले मैंने एडवांस में ओम साइराम टूर एंड ट्रेवल से टैक्सी वुग की ती जिनका नंबर मैंशन कर रही हूं यह आपको बहुत अच्छे से पुड़े सीटी टूर करवा देंगे कि यह एं ग्रिशने शवरस जोतीरलिंग के पास का पार्किंग एरिया है यहाँ आप अपनी गारी कर सकते हो और गारी पार्किंग का चार्ज है 20 रूपीज और अगर आप से आते हो तो यहीं पर आपकी बस आपको ड्रॉप करेगी और बस का चार्ज होता है 45 रूपीज जो अरंगाबाद से यहां को आती है और आप शेरिंग शेरिंग आटो से भी यहां आ सकते हो शेरिंग आटो का चार्ज है 70 रूपीज जो आपको यही मंदर के पास छोड़ेगी और यहीं से इंट्री स्टार्ट हो जाती है कैमरा बस यहीं तक एलाओ है इसके अंदर कैमरा नहीं जा सकता तो मैं अंदर का सूट नहीं कर सकती हूँ आपको यहीं से जो तिर लिंक के दर्शन करने पड़ेंगे अंदर मुबाइल कैमरा किसी भी तरह का सामान एलाओ नहीं है तो यहां लॉकर है जो कुछ चार्ज करते हैं और आपका सामान रखते है यहां मंदिर के बाहर आपको प्रशाद, फूल, सब कुछ मिल जाएगा और अंदर सब कुछ अलाओ है तो आप लेके जा सकते हो मैंने कर लिये हैं जोतिलिंक के दर्शन और यहां की सबसे अच्छी बात यह है अर्वग्री में जा सकते हो और अभिशेक कर सकते हो फूल, बेलपत्र जो भी है प्रशाद आप सब वहां चड़ा सकते हो यहां कोई ड्रेस कोड नहीं है लेडिस के लिए और जेन्स के लिए बेल्ट और सट अलाओ नहीं है और यहां पर कैमरा और फोन अंदर कुछ भी कोई भी सामान अलाओ नहीं है वो आपको यहां बाहर लॉकर मिल जाएगा आपको वही सारा सामान रखना पड़ेगा उसके लिए वो प्रॉपर रसीद देते हैं और कुछ चार्जेस पे करने पड़ते हैं तो अब मैं यहां से आगे निकल रही हूँ यही मंदिर के पास ही जगत गुरू जनादन स्वामी जी का भी मंदिर है आप वहां भी जा सकते हो बहुत पीसफुल जगह है बहुत शांती मिलेगी यहां मुझे लोगों से पता चला कि जगत गुरू जनादन स्वामी जी का आस्रम भी है जो कि मंदिर के ठीक पीछे है यहां आपको फ्री में रहने की सुविदा मिल जाती है फ्रेज भी हो सकते हो और अगर आप स्रमदान करना चाहो तो वो भी कर सकते हैं मंदिर से पास से दस मिनट की दूरी पर ही अमरित कुंड है जहां से बार्वे जोतिर लिंग की कहानी सुरू होती है तो आपको मैं ग्रिशनेश्वर जोतिर लिंग की स्टोरी भी सुना देती हूँ सुधर्मा और सुधेहा नाम के पती-पतनी थे दोनों का वैवाईक जीवन बहुत ही अच्छे से बीतरा था लेकिन वो संतान प्राप्ती के सुख से वन्चित थे तो सुधेहा ने अपनी बेहन घुष्मा की शादी अपने पती सुधर्मा से करवा दी और उसे एक पुत्र प्राप्ती हुई गुष्मा के मान सम्मान और पुत्र प्राप्ती से सुधेहा को इर्शिया होने लगी और उसने उसके पुत्र की हत्या करके इसी तालाव में पेग दिया और गुष्मा जो थी वो महादेव की बहुत बड़ी भक्त थी वो डेली वो अपने हाथों से 101 सिवलिंग बनाके उसकी पूजा आर्चना करके इसी तालाव में विशर्जित करती थी और जिस दिन उसके पुत्र की हत्या हो गई वो उस दिन भी सिवजी की पूजा कर रही थी और पूजा करने के बाद उसने इसी तालाव में सिवलिंग को विशर्जित किया और इस तालाव से उसका पुत्र जिवित लोटा गुष्मा को महादेव जी ने इसी तयलाब के पास दर्शन दिए थे, तो गुष्मा ने प्रात्ना की थी, कि महादेभ जी आप यही वैरूल के नाम से है, यही पर अस्थापित हो जाइए, तो महादेब जी सिवलिंग का रूप ले करके वो यहीं वेरूल औरंगाबाद डिस्टिक में जो आता है यहीं अस्थापित हो गए और यह बार्वा जोतिरलिंग कहलाने लगा और अंगाबाद से ग्रिश्नेश्व जोतिरलिंग के रास्ते में ही आपको भद्र मारूति का मंदिर मिलेगा जहां पर हनुआन जी की लेटी हुई परतिमा है जो की बहुत कम ही देखने को मिलती है और अंगाबाद से ग्रिश्नेश्व जोतिरलिंग के रास्ते में ही दौलताबाद फोर्ट भी आता है और यहां आपको जरूर विजिट करना चाहिए हलो दोस्तों मैं पहुँच चुकी हुँ दौलताबाद फोर्ट जो की औरंगाबाद सिटी से 15 किलो मिटर की दूरी पर है पहले इस जगह का नाम देवग्री और इस फोर्ट का नाम देवग्री फोर्ट था लेकिन जब से यहां मुहम्मद तौलक ने यहां शाशन किया है तब से इसका नाम चेंज करके दौलताबाद रख दिया और इसे उन्होंने अपनी राजधानी बना लिया यहां तीन वंस ने राज किया है यादव खिलजी और तौलक वंस ने यहां 750 सीरियां चड़के आप यहां उपर तक जा सकते हो और यहां से बहुत खूबसूरत सा व्यू दिखता है सीटी का आप उसकी भी मजे ले सकते हो औरंगाबास सीटी में ही बीवी का मकवरा है और यह औरंगजेव ने अपनी वाइफ की याद में बनाया था औरंगाबास सीटी में ही पंचक्की है जो की 300 साल पुडाना है तो आप यह भी देख सकते हो औरंगाबाद अपने अजंता एलोरा की गुफाओं के लिए भी बहुत फेमस है आपके पास टाइम हो तो आप यहां जरूर विजिट करें मुझे यह मौका नहीं मिल पाया औरंगाबाद अपने पैठनी सारी के लिए भी बहुत फेमस है और आप जब भी औरंगाबाद आए तो आप ज़रूर स्वापिंग करें दिन बर घूमने के बाद बात आती है पेठ पूजा की तो वो भी बहुत जरूरी है और यहां औरंगाबाद सिटी में साही भोज की थाली बहुत फेमस है आप जब औरंगाबाद आए तो आपको एक पार यहां जरूर विजिट करना चाहिए यहां का खाना सच में बहुत अच्छा है आप कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको मेरा औरंगाबाद का ब्लॉग कैसा लगा और आने वाली ब्लॉग के लिए मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो